Hello friend, this is Mithilesh Yadav here and today we are starting the new subject that is project management and network theory. Friend, आज का जो ये लेक्चर है project management and network theory का, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये बहुत सारे एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ से जो क्वेश्चन है आपको प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों में यहाँ से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं, पूछे जाते हैं। यदि हम बात कर ले Gate की, इंजीनियरिंग सर्विस की या फिर स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज के जितने सारे एग्जाम्स होते हैं उसमें यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा, जाते हैं। यदि हम बात कर ले Bpsc AE, Jpsc AE, UPPSC AE, MPPSC AE या ऑल अदर जितने सारे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जो इंजीनियरिंग सर्विस वाले जो एग्जाम होते हैं, टेक्निकल वाले जो एग्जाम होते हैं, उसमें यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फ्रेंड, ये सब्जेक्ट जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब छोटा सब्जेक्ट है और यहाँ से जो है आपका वेटेज यानी कि वन से टू मार्क्स, यानी कि आप ऑब्जेक्टिव की यानी कि प्री की बात करेंगे तो यहाँ से टू मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस होते हैं, यहाँ से पूछे जाते हैं। इसके अलावा मेंस में भी यहाँ से एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको मेंस के अंदर भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो आपको इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जाम हो, चाहे वो Bpsc ae का एग्जाम हो, Jpsc ae का एग्जाम हो, एमपीपीएससी हो या फिर आपको UPPSC ae का एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें क्या है फ्रेंड, यहाँ पे आपको इस सब्जेक्ट के लिए बहुत ही कम एफर्ट्स लगाना पड़ेगा और इसका जो आउटपुट होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। ये सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा छोटा है, इसमें एक सेलेक्टेड टॉपिक पढ़ना है आपको, बहुत ज़्यादा कुछ इसमें नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें पढ़नी है और यहाँ से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि एग्जाम से रिलेटेड हर अपडेट आप तक पहुंच पाए। तो फ्रेंड, आज का जो ये लेक्चर है project management and network theory का, ये बिल्कुल ही हम लोग जीरो से स्टार्ट करने वाले हैं। जीरो से स्टार्ट करेंगे और इसको हम लोग जो एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे, ताकि आप लोग कोई भी एग्जाम क्वालिफाई करके, यदि मैं प्री क्वालिफाई करके यदि मेंस में जाते हैं तो वहां भी आपको यहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इजीली आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड, बस इस वीडियो को देख लीजिए, इससे ज्यादा आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मोर देन इनफ हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं project management. What is project management? Project management क्या है? तो फ्रेंड, कोई भी, कोई भी प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले आपको पता करना होता है कि मटेरियल की रिक्वायरमेंट कितनी होगी, हमारे पास रिसोर्सेज कितने अवेलेबल हैं। उसके बाद आपका बेसिक पर्पस होता है इन दोनों का ऑप्टिमम यूज करके प्रोजेक्ट को टाइम पे कंप्लीट करना, यानी कि एट मिनिमम पॉसिबल कॉस्ट पे किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना, ठीक है। उसी को हम लोग बोलते हैं PROJECT MANAGEMENT, ठीक है। Project management with both material as well as human factor to increase the productivity, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं इसमें कि जो हमारे पास मैन पावर होते हैं, ठीक है, मैन पावर, मटेरियल्स, ठीक है, तो इन सब का एक ऑप्टिमम यूज करके हमको जो है प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना होता है, किसी भी प्रोजेक्ट को टाइम पे कंप्लीट करना होता है मिनिमम कॉस्ट पे, ठीक है। मतलब जो भी हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं, जो भी हमारे पास मटेरियल्स अवेलेबल होते हैं, उनका बेस्ट यूटिलाइजेशन करके हमको जो होता है कम टाइम में ऑप्टिमम पॉसिबल कॉस्ट पे हमको इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना हमारा जो मेन एम होता है, ठीक है। तो ProjectManagement में बेसिकली हमको यही पढ़ना होता है कि किसी भी प्रोजेक्ट को हम लोग कम टाइम में कम पैसे में कैसे कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है, मेन ऑब्जेक्टिव इसका जो होता है वो क्या होता है फ्रेंड, वो होता है आपको it should be completed in minimum time with minimum capital investment. Second one is it is it should use available man power and other resources optimally, ठीक है। हमारे पास जो भी उपलब्ध है, हमारे पास जो भी मैन पावर है, रिसोर्सेस है, उसका हम ऑप्टिमम यूज करके, उसका हम बेस्ट यूज करके जो है हम लोग किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना इसका जो है ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। तो ProjectManagement में there are three main phases of ProjectManagement. First phase is project planning, second phase is project scheduling and third phase is project controlling. तो यहाँ पे तीन फेज होते हैं ProjectManagement में, फेजेस ऑफ ProjectManagement वो होते हैं, पहला होता है planning, second scheduling and third one is controlling, ठीक है। तो व्हाट इज प्लानिंग, प्लानिंग क्या होता है, व्हाट इज प्लानिंग, प्लानिंग क्या होता है, ठीक है। अगर, अगर आप किसी भी चीज की प्लानिंग करते हो तो क्या-क्या सोचते हो, यदि आप किसी चीज की प्लानिंग करते हो तो आप क्या-क्या सोचते हो। First you have to define the project. सबसे पहले आप क्या करते हैं, उस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है उसको आप लोग डिफाइन करते हैं, यानी कि define objective of the project, ठीक है। मींस कि प्रोजेक्ट में मैं क्या करने वाला हूं उसके बारे में हम लोग को डिफाइन करना पड़ता है। Basically object of the project वो पता होना चाहिए कि हमारे प्रोजेक्ट का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। After defining the object of the project, our aim is to define the job और एक्टिविटी टू बी परफॉर्म, ठीक है। हम लोग कौन-कौन सी एक्टिविटी को परफॉर्म करने वाले हैं उसके बारे में हमको उसके बाद जानना होता है, यानी कि list, listing job that have to perform, कौन-कौन सी जॉब हम लोग परफॉर्म करने वाले हैं, ठीक है, उसके बारे में हम लोग जानते हैं। देन उसके बाद determining gross requirement of material, equipments and man power and preparing estimate of cost and duration of various job, ठीक है। जब हम लोग लिसनिंग वगैरह, अ, लिस्टिंग कर लेते हैं जॉब वगैरह का, जो भी हम लोग परफॉर्म करने वाले होते हैं, ठीक है, उसके बाद हम लोग जो है ग्रॉस जितना हमको क्वांटिटी में मैन पावर चाहिए, मटेरियल चाहिए, इक्विपमेंट चाहिए, ठीक है, उस मटेरियल्स वगैरह के लिए कितनी कॉस्ट की रिक्वायरमेंट होगी, कितनी कॉस्ट लग जाएगी, इस सब चीजों का हम लोग क्या करते हैं, एस्टिमेट करते हैं, ठीक है। देन उसके बाद to bring about the satisfactory completion of the project, ठीक है। तो एक एक करके हम लोग इसमें जो इसके सारे ऑब्जेक्टिव होते हैं वो हम लोग डिसाइड करते हैं कि इसका जो प्लानिंग का क्या-क्या ऑब्जेक्टिव होता है किसी भी प्रोजेक्ट का, यानी कि मींस इस जॉब को किसी भी जो भी हम एक्टिविटी करने वाले हैं, कोई भी प्रोजेक्ट करने वाले हैं, उसको कंप्लीट करने के लिए कौन-कौन सी एक्टिविटी जो है हमको परफॉर्म करनी है, ठीक है। हमारा ऑब्जेक्टिव है मान लीजिए, मान लीजिए हमको एक घर बनानी है, ठीक है, घर बनानी है, तो इसके लिए हमें कौन-कौन सी एक्टिविटी करनी है, कौन-कौन सी एक्टिविटी करनी पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसमें फुटिंग डालनी होगी, फाउंडेशन बनानी होगी, जो है वॉल बनानी होगी, है ना, छत की ढलाई करनी, कास्टिंग करनी होगी। इन सब एक्टिविटी को पूरा करने के लिए आपको क्या चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए होता है, ठीक है। तो रिक्वायरमेंट ऑफ रिसोर्सेज, इसका बाद हमको पता करना है कि पैसा कितना खर्च होने वाला है। जब हमको रिसोर्सेज पता चल जाएगा कि ये ये रिसोर्सेज का हम लोग यूज करने वाले हैं, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, पता करते हैं कि इसमें जो है हमको कितना पैसा खर्च होने वाला है, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि direction to the whole framework means कि क्या, कैसे, किस तरीके से और किसके हेल्प से होने वाला है ये सारा जो प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, तो किन किन चीजों की मदद से, किन किन किस किस तरीके से कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। तो ये सब चीजें हम लोग जो है प्लानिंग के अंदर करते हैं, ठीक है। तो अब जो है इन सारी चीजों को मिला दे तो अब क्या है कि प्लानिंग जो है अब कंप्लीट हो चुकी है। तो सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट जो है हमारे पास वो है शेड्यूलिंग का, ठीक है। तो हम लोग अब शेड्यूलिंग देखते हैं। तो शेड्यूलिंग, व्हाट इज शेड्यूलिंग, ठीक है। तो scheduling is the allocation of resources such as time, material, space, equipment and human and technological effort. इसमें हम लोग क्या करते हैं, एलोकेट करते हैं, ठीक है, रिसोर्सेज का कि कौन-कौन किस चीज को कंप्लीट करने के लिए, कौन सी एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए कौन-कौन सी रिसोर्सेज इनको चाहिए होगा, कितना टाइम लगेगा, कितना मटेरियल लगेगा, कौन-कौन से इक्विपमेंट्स लगने वाले हैं। तो इन सब चीजों के बारे में हम लोग क्या करते हैं शेड्यूलिंग में, यानी कि जो है एलोकेशन ऑफ रिसोर्स, उस एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए हमको क्या-क्या चाहिए वो हम क्या करते हैं शेड्यूलिंग के अंदर में करते हैं, ठीक है। यानी कि allocation of resource, for example हमको कास्टिंग करनी है, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमको कास्टिंग करनी है, तो उसके लिए कितनी मैन पावर की जरूरत पड़ेगी, कितनी सीमेंट चाहिए, कितनी एग्रीगेट चाहिए, कितनी स्टील चाहिए, ठीक है। तो ये सब जो है हम लोग क्या करते हैं बेसिकली शेड्यूलिंग का पार्ट होता है, ठीक है। तो basic objective is proper allocation of resources. किसी भी एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए प्रॉपर इसको क्या रिसोर्सेज चाहिए वो हम लोग क्या करते हैं शेड्यूलिंग के अंदर करते हैं। जो रिसोर्सेस है उनके बीच में इंटर रिलेशनशिप होनी चाहिए, मींस यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, जहां पे जितनी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट हो वो अवेलेबल होनी चाहिए। मान लेते हैं कि कास्टिंग के लिए हमको जो जो चीजें अवेलेबल होनी चाहिए वो होनी चाहिए, वो जो है वो शेड्यूलिंग का पार्ट होता है, यानी कि finalizing the plant function mechanically. Second जो होता है assigning starting and completion date to its activity to proceed in a logical sequence and in a systematic manner. Next third one is controlling. What is controlling, ठीक है। तो those activity are identify which are running behind the schedule. किसी भी वजह से हो, चाहे वो रिसोर्स की वजह से हो या फिर किसी भी वजह से हो, यदि कोई भी एक्टिविटी जो है वो जो है जो कंप्लीशन टाइम है जो उसका शेड्यूल किया गया है उससे यदि बिहाइंड चल रहा है तो हम लोग क्या करते हैं इसमें कुछ एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा मतलब रिसोर्सेस लगा के इसको हम टाइम पे कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। कि मींस आपने किसी पार्टिकुलर एक्टिविटी, मान लेते हैं कोई भी पार्टिकुलर एक्टिविटी है जो कि टाइम जिसके लिए शेड्यूल किया गया था कंप्लीट करने का और वो नहीं हुआ, वो टाइम पे कंप्लीट नहीं हुआ, यानी कि वो टाइम जो शेड्यूल किया गया था उससे वो पीछे चल रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, मतलब जो भी हमने प्रॉपर उसके लिए शेड्यूलिंग किया था, रिसोर्स उसको दिया था, फिर भी वो जो है एक्टिविटी जो है वो पीछे चल रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए क्या करते हैं, उस एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए जो पीछे चल रहा है उस केस में हम क्या करते हैं, उस पार्टिकुलर एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए हम एडिशनल रिसोर्सेज देते हैं ताकि वो टाइम पे कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कंट्रोलिंग, ठीक है, यानी कि determination of deviation from basic plan and their effect on the project. Second one is replanning and rescheduling of activity to compensate for the deviation which is called updating. यानी कि हम लोग क्या करते हैं, अपडेट कर देते हैं कि जो भी हम एक्टिविटी जो है वो शेड्यूल से पीछे चल रही है तो उसके लिए हम लोग एक्स्ट्रा रिसोर्सेज वगैरह लगाते हैं ताकि वो टाइम पे कंप्लीट हो जाए। तो ये कुछ बेसिक था कि ProjectManagement में तीन फेसेस होते हैं, प्लानिंग, शेड्यूलिंग एंड कंट्रोलिंग, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लोग को ये पता चल गया कि जो ProjectManagement में हमको कौन-कौन से फेसेस करने होते हैं, ठीक है। First one is planning, second one is scheduling and third one is controlling. और उसमें क्या-क्या चीजें हमको करनी पड़ती है, यानी कि प्लानिंग के अंदर हमको डिफाइन करना पड़ता है कि हमारा जो है ऑब्जेक्टिव क्या होता है, ठीक है, ये सब करना पड़ता है। शेड्यूलिंग के अंदर में जो है हमको एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज होता है, कंट्रोलिंग में जो भी पीछे होता है कोई भी, आ, एक्टिविटीज तो हमको उसको एक्स्ट्रा रिसोर्सेज देके हमको टाइम पे कंप्लीट कराना होता है। तो ये चीजें हम लोगों ने बेसिक चीजें देख ली। अब कौन-कौन से टेक्निक यूज करते हैं इन चीजों को करने के लिए, ठीक है। तो technique use for ProjectManagement, ठीक है, कौन सी टेक्निक हम यूज करते हैं इन ProjectManagement में, ठीक है। तो जो पहला है हमारा, सबसे पहला जो है, जो एनिशियंट टाइम का, का है, बहुत ही पुराना है, ठीक है, उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, पुराना टेक्निक है उसको हम लोग बोलते हैं bar chart, ठीक है। यानी कि हमारे पास there are many technique which are use for the identification of the activity, कि वो एक्टिविटी रनिंग में है या कंप्लीट हो गई है या नहीं हुई है, ठीक है। इन सब चीजों को पता करने के लिए हमारे पास जो है टेक्निक होती है, ठीक है, कुछ टेक्निक यूज करते हैं। तो पहला टेक्निक है हमारे पास bar chart, ठीक है। ये जो है एनिशियंट टाइम का है टेक्निक है, और जिन्होंने ये टेक्निक दिया है उनका नाम है हेनरी गैंट, जो कि 1900 एडी, ठीक है, 1900 एडी के अंदर इन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ चीजें इनके बारे में जान लेते हैं कि ये जो है it is a pictorial chart, ठीक है, first. Second, it has to two coordinate, यहां पे टू होगा, इट हैज टू कोऑर्डिनेट, ठीक है। Axis, horizontal coordinate axis represent the time and vertical coordinate axis represent the activity. इसमें दो कोऑर्डिनेट होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। जो ये हमारा हॉरिजॉन्टल होता है, हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है टाइम को, और ये जो वर्टिकल कोऑर्डिनेट होता है वो रिप्रेजेंट करता है एक्टिविटी को, और यहाँ पे कोई एक्टिविटी होता रहता है, ठीक है।
नेक्स्ट कि the beginning and end of each bar represent starting and finishing time of a particular activity respectively. मान लेते हैं यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे कोई एक्टिविटी ये, तो ये जो है ये स्टार्टिंग को रिप्रेजेंट करता है और ये जो है एंडिंग को रिप्रेजेंट करता है। कोई एक्टिविटी यहाँ से स्टार्ट हुआ तो ये स्टार्टिंग और ये एंडिंग को रिप्रेजेंट करता रहता है, ठीक है। The length of the time required for completion, ये मतलब जो लेंथ होता है, ठीक है, इंडिकेट जो करता है, जो लेंथ होता है, the length of bar so the time required for completion, ठीक है, वो शो करता रहता है, जो कितना टाइम लगने वाला है इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए वो शो करता रहता है, ठीक है। मान लीजिए कि ये, ये जो है इसकी लेंथ ज्यादा बढ़ी है, ये छोटी है, यानी कि हमको पता चल जाएगा कि इस जॉब को कंप्लीट करने के लिए ज्यादा टाइम की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। तो ये कुछ थी इनके फीचर्स के बारे में हम लोग की। ये जो है एक पिक्टोरियल चार्ट है, इसमें दो कोऑर्डिनेट होते हैं, एक वर्टिकल एक्सिस, एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस। वर्टिकल एक्सिस जो होते हैं वो जो है एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है और जो हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट होते हैं वो जो है यूनिट ऑफ टाइम को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। The beginning and end of each bar represent starting and finishing time of a particular activity respectively, ठीक है। मतलब जो बिगिनिंग होता है किसी भी बार का वो स्टार्टिंग को शो करता है और जो एंडिंग होता है वो फिनिशिंग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ये तो हो गए इनके फीचर्स। अब इनका कुछ लिमिटेशंस हैं, ठीक है, वो क्या है उनके बारे में हम लोग देखते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा bar chart है, ये जो है bar chart आप देख रहे होंगे, ठीक है, ये bar chart है, इसमें आप देख रहे होंगे कि ये जो हमारा वर्टिकल एक्सिस है इसमें एक्टिविटी होता है और ये जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है उसमें क्या है, टाइम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अलग-अलग जो है ये एक्टिविटी हो रही है, एक्टिविटी 1, एक्टिविटी 2, ये 3, 4, बहुत सारे एक्टिविटी यहाँ पे परफॉर्म हो रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मान लेते हैं इस एक्टिविटी के लिए ये जो हमारे पास एक्टिविटी है तो इसके लिए क्या हो जाएगा, एंडिंग, ये स्टार्टिंग टाइम हो गया और ये एंडिंग टाइम होगा। उसी तरीके से इस एक्टिविटी के लिए स्टार्टिंग और ये एंडिंग, उसी तरीके से इसके लिए ये स्टार्टिंग ये एंडिंग टाइम हो गया, ठीक है। जो ये लेंथ शो कर रहा है यानी कि इस एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए इतना टाइम की रिक्वायरमेंट होगी। यहाँ पे ये टाइम शो कर रहा होगा कि यहाँ पे मान लीजिए 5, 10, 12, ठीक है, तो यहाँ पे जितनी लेंथ होगी यानी कि ये टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, उतना ज्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट इसका जो कुछ लिमिटेशंस है, लिमिटेशंस के बारे में पढ़ते हैं कि लिमिटेशंस ऑफ bar chart, ठीक है। तो पहला जो लिमिटेशंस है वो है lack of degree of details, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये जो है bar chart जो है ओनली जो है मेजर एक्टिविटी जो होता है उसी को शो करता है, जो सब एक्टिविटी होता है उसको ये जो है शो नहीं कर पाता, उसका जो रिलेशंस होता है वो उसको दिखा नहीं पाता। इसका मतलब ये हो गया कि bar chart जो है वो इफेक्टिव होगा कौन से प्रोजेक्ट के लिए, सिर्फ सिर्फ छोटे लेवल का जो प्रोजेक्ट होगा उसके लिए ये इफेक्टिव होगा। जो बड़े प्रोजेक्ट होंगे उसमें तो बहुत सारा सब एक्टिविटीज भी होता है, एक्टिविटीज के साथ साथ, तो उस प्रोजेक्ट के लिए ये जो है ये इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है, इसके लिए ये इफेक्टिव नहीं होगा, बड़े प्रोजेक्ट के लिए इसको हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है bar chart does not show progress of work, ठीक है, ये जो है प्रोग्रेस ऑफ वर्क को नहीं शो कर पाता है bar chart, ठीक है, यानी कि कोई भी जो भी प्रोजेक्ट है उसका क्या प्रोग्रेस है उसको ये शो नहीं करता। इसका मतलब यह है कि इसको एज ए हम कंट्रोल डिवाइस यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या कहता है, थर्ड पॉइंट ये कहता है आपको कि bar chart is unable to depict interdependency of various activity clearly, यानी कि एक्टिविटी के बीच में जो इंटर रिलेशनशिप होता है उसको ये क्लियरली जो है शो नहीं कर पाता है, ठीक है, उनके बीच में जो इंटर रिलेशनशिप होता है एक्टिविटीज के बीच में वो क्लियरली इसको शो नहीं कर पाता है। नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है कि bar chart not useful in the project where there uncertainty uncertainty in determination of estimation of time required for completion for various activities such as research and development project. यानी कि इसका मतलब यह है कि ये bar chart जो है उस प्रोजेक्ट के लिए यूजफुल नहीं होगा जिसमें टाइम की जो है अनसर्टेनिटीज होगी, ठीक है, उसके लिए ये जो है bar chart जो है यूजफुल नहीं होगा। यदि हम बात करते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का, ठीक है, तो उसके लिए ये जो है यूजफुल नहीं होगा रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है, क्योंकि उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में जो होता है टाइम की अनसर्टेनिटीज होती है, ठीक है, तो इसके लिए ये यूजफुल नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट जो लिमिटेशन है इसका कि bar chart can not distinguish between critical and non critical activity, ठीक है, यानी कि ये जो है bar chart में ये पता नहीं चल पाता है कि कौन से एक्टिविटी जो है क्रिटिकल है और कौन सी एक्टिविटी जो है नॉन क्रिटिकल है, ठीक है, ये इसको क्लियरली नहीं बता पाता है। इसका मतलब क्या हो गया कि हम लोग जो रिसोर्स स्मूथिंग या फिर रिसोर्स लेवलिंग करना चाहेंगे तो वो भी इसमें नहीं हो पाएगा, बिकॉज हमको यही नहीं पता चल रहा है कि कौन सी एक्टिविटी जो है क्रिटिकल है और कौन सी एक्टिविटी जो है नॉन क्रिटिकल है। या क्रिटिकल एक्टिविटी की बात करें तो क्रिटिकल एक्टिविटी वो होता है जिस मतलब जो हम लोग उसके लिए टाइम को डिफाइन किए हुए हैं, शेड्यूल किए हुए हैं, एकदम वो टाइम पे ही चल रहा है, ठीक है, यानी कि थोड़ा सा भी डिले, यानी कि उसमें किसी भी टाइप का डिले होगा तो वो प्रोजेक्ट जो है डिले हो जाएगा, ठीक है, ऐसी एक्टिविटी को हम लोग बोलते हैं क्रिटिकल एक्टिविटी, ठीक है। नॉन क्रिटिकल एक्टिविटी का मतलब होता है कि यानी कि या तो वो मतलब शेड्यूल से पहले चल रहा है, ठीक है, जो भी हम लोग उसके लिए टाइम डिफाइन किए हुए हैं उससे जो है या तो पहले चल रहा है या तो फिर वो डिले हो रहा है, ठीक है, ऐसी एक्टिविटी को नॉन क्रिटिकल बोलते हैं, ठीक है। तो इसको ये क्लियरली डिफाइन नहीं कर पाता है, जब ये हमको पता ही नहीं चलेगा कि कौन सी एक्टिविटी जो है क्रिटिकल है कौन सी नॉन क्रिटिकल है, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग रिसोर्स स्मूथिंग और रिसोर्स लेवलिंग नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ डिमेरिट है ये bar chart के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है इसके अंदर जो कुछ डिमेरिट थी उनको सही करने के लिए एक नया जो है आता हुआ था MILESTONE CHART, ठीक है। MILESTONE CHART ये कुछ नहीं, इसी का मॉडिफिकेशन था, जो हेनरी गा-, हेनरी का चार्ट है, जो bar chart है, इसी का ये मॉडिफिकेशन था, इन्हीं इसी के ऊपर जो है ये मॉडिफिकेशन किया गया था, ठीक है। MILESTONE CHART जो है इसके अंदर क्या किया था इन्होंने कि ये जो सब एक्टिविटी है इसको ये रिप्रेजेंट किया था। जो bar chart के अंदर आपको जो है सब एक्टिविटी को रिप्रेजेंट नहीं किया गया था, लेकिन ये जो हेनरी ये MILESTONE CHART है इसके अंदर जो है ये जो आपका सब एक्टिविटी है, ये इसको इसमें रिप्रेजेंट किया गया, ठीक है। It is a modification over Gantt chart. Milestone chart gives idea about completion of sub activity. इसमें जो है सब एक्टिविटी कब कंप्लीट हो रहे उनके बारे में भी इसमें आइडिया हमको पता चलता था, ठीक है। थर्ड जो है progress of work can also be represented by using different colour. इसमें जो होता है हम लोग अलग अलग कलर को यूज करके जो वर्क का जो प्रोग्रेस होता है वो भी इसमें हम लोग इंडिकेट करते थे, ठीक है। यानी कि अलग अलग कलर का यूज करते थे। फॉर एग्जांपल ग्रीन जो है हम लोग प्रोग्रेस के लिए, मतलब जो हमारा शेड्यूल में चल रहा है, ठीक है, उसके लिए रेड जो है यानी कि बिहाइंड द शेड्यूल, ठीक है, यानी जो हमारा प्रोजेक्ट जो है शेड्यूल में चल रहा है, यानी कि मतलब पहले चल रहा है, ठीक है, उसको हम लोग ग्रीन कलर से इंडिकेट कर देते हैं। जो शेड्यूल से पीछे चल रहा है उसको हम लोग रेड कलर से इंडिकेट कर देते हैं, और जो प्रोजेक्ट जो है टाइम पे है उसको हम लोग येलो से रिप्रेजेंट कर देते थे, कुछ कलर से इंडिकेट इसमें करते थे। तो इसमें भी वही होता है कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस में टाइम और वर्टिकल एक्सिस में जो होता है इसमें भी जो होता है एक्टिविटी होता है। तो मान लेते हैं यहाँ पे ये कोई एक्टिविटी हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग एक MILESTONE बना देते थे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, कुछ MILESTONE, तो इसको हम लोग बोलते थे MILESTONE, ठीक है। और ये हो गया आपको स्टार्टिंग, ये हो गया एंडिंग, ठीक है। तो ये कुछ MILESTONE होते थे जहां हम लोग एक ही एक्टिविटी के अंदर, जिससे हमको पता चलता था कि सब एक्टिविटी वगैरह का जो और प्रोग्रेस ऑफ वर्क जो है इसके बारे में हमको पता चलता था। लेकिन ये भी थ्योरी जो है उतना अच्छा नहीं था, तो इस पे भी एक इंप्रूवमेंट आई, उसको हम लोग बोलते हैं नेटवर्क मेथड, ठीक है। इस थ्योरी में मेन प्रॉब्लम क्या था कि ये जो है टाइम का अनसर्टेनिटी था उसको ये लोग जो है क्लियरली डिफाइन नहीं कर पा रहा था, और इंटर जो एक्टिविटी के बीच में जो इंटर रिलेशनशिप जो था उसको एक, और टाइम जो था अकाउंटेबिलिटी जो था टाइम का, उसको ये लोग क्लियरली शो नहीं कर पा रहा था, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो मतलब क्या कि activity inter relationship and accountability of time uncertainty can not be depicted, ठीक है, इस मेथड में। तो इसलिए हम लोग क्या किए कि इस पे एक इंप्रूवमेंट आया इस मेथड, मतलब इसी के ऊपर, उसको हम लोग बोलते हैं नेटवर्क मेथड। तो चलिए हम लोग देखते हैं नेट। आई होप आज के लेक्चर में जितने सारी चीज़ें डिस्कशन हुआ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। यदि आज का वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि एग्जाम से रिलेटेड हर अपडेट, हर इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। फ्रेंड, नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि नेटवर्क थ्योरी क्या होता है, उसमें कौन-कौन से मेथड होते हैं, जो हमारे पास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड होते हैं जो जनरली हम लोग यूज करते हैं, Critical path method और PERT, program evaluation and review technique, ठीक है। इन दो मेथड का यूज करके हम लोग जो है प्रोजेक्ट को शेड्यूल करते हैं, उसके बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.